हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो इससे पहले कि हम अपना प्रोग्राम स्टार्ट करें, अगर ऑडियो वीडियो क्लियर है तो एक बार चैट बॉक्स में यस सर लिख दीजिए या फिर थम्स अप कर दीजिए। ठीक है, लेट ओपी तो हो गया है, ठीक है, आपके मैसेज का सम्मान करते हैं, लेट ओपी ठीक है, बट अगर वॉइस क्लियर है, हम लोग आपको दिख रहे हैं तो एक बार चैट बॉक्स में यस सर और यस मैम लिख दीजिए। मेरा नाम है रुपेश चौधरी और मेरे साथ हैं समाप्ति मैम।
नमस्कार बच्चों, एक बार बता दीजिए ऑडियो वीडियो क्लियर है तो। आपको सर की और मेरी दोनों की आवाज क्लियरली आ रही है तो एक बार बताइए, फिर हम शुरू करते हैं। लेट आने के लिए हम लोगों की तरफ से माफी।
ठीक है, तो आवाज क्लियर है, आप लोगों का अप्रूवल आ गया है। तो हम इस ओरिएंटेशन को, अगर मैं बात करूं कि इंडिया का क्लास 11 का सबसे बड़ा बैच में आप सभी का इस ओरिएंटेशन प्रोग्राम में मैं समाप्ति मैम और सभी टीचर्स और पूरा का पूरा pw आपका स्वागत करता है। और इस बैच में स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ चीजें आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा बेटा, कि इससे पहले कि मैं स्लाइड्स के बारे में आप लोगों से डिस्कस करूं, आप सभी को मालूम है कि आप अभी जस्ट टेंथ पास कर कर आए हैं और नेक्स्ट जो टू इयर्स आपके पास हैं क्लास 11th के एंड क्लास 12th के, ये बहुत इंपॉर्टेंट ईयर्स होते हैं। इन्हीं दो साल में जो बच्चे का फ्यूचर होता है वो बनता है और वो बिगड़ता है। तो ये जो जर्नी है ये एक दिन की नहीं है, एक महीने की नहीं है, दो साल की जर्नी है। और आपको मालूम है कि सक्सेस जो होती है वो रातों रात नहीं मिलती, आपको दो साल मेहनत करनी पड़ेगी, पूरा एफर्ट्स डालना पड़ेगा। और ये जो दो साल की जर्नी है ये पूरी की पूरी स्मूथ भी नहीं रहने वाली, इसमें काफी तरह के हर्डल्स भी आएंगे। कई बार आप पढ़ाई नहीं करेंगे, कई बार आप डीमोटिवेट होंगे, कई बार आप पढ़ाई भी करेंगे लेकिन आपका हो सकता है मार्क्स उतना एक्सपेक्टेशन जितना आप सोच रहे हैं उतना ना हो। तो वहां पर जितने भी हमारे जो टीचर्स हैं, हम लोग हैं, आपको प्रॉपर गाइड करते रहेंगे, आपको प्रॉपर मोटिवेट करते रहेंगे, आपकी काउंसलिंग भी करेंगे अपार्ट फ्रॉम टीचिंग। तो हम बस आपसे यही चाहते हैं कि बच्चों किस तरीके से पढ़ाई होगी, क्या होगा, वो सब चीजें तो अभी हम लोग डिस्कस कर लेंगे, बट आपको इन दो साल में अपने लिए बहुत ज्यादा ईमानदार होना है और हमेशा ये सोचना है कि आपके पेरेंट्स ने आप लोगों के लिए कितना सेक्रीफाइस किया है। ठीक है, आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स होंगे जो एक, एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करते होंगे, जिनकी अच्छी फैमिली से मेरा कहने का मतलब है जिनकी एक अर्निंग बहुत अच्छी होगी। काफी स्टूडेंट एक मिडिल क्लास फैमिली से होंगे और काफी स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जहां पर अर्निंग उतनी नहीं है। तो बच्चों हर टाइप का स्टूडेंट होता है, तो आपको अपने पेरेंट्स का, अपने टीचर्स का और अपना ड्रीम कंप्लीट करना है। तो डॉक्टर की जो आपके नाम से पहले जो डॉक्टर लगता है, है ना, वो एक इजी नहीं होता कि मैं लगा के बैठ जाऊं डॉक्टर रुपेश, नहीं, ऐसा नहीं होता। उसके लिए एक बहुत अच्छे से पढ़ाई, बहुत अच्छे से तैयारी करनी पड़ती है। तो किसी भी चीज की अगर आप शुरुआत करते हैं, कोई भी चीज हो, ठीक है, स्टडी से पहले वो आपसे सिर्फ डिसिप्लिन मांगती है। तो आपको दो साल के लिए डिसिप्लिन में रहना है, तभी आप इस जर्नी को बहुत अच्छे से कंप्लीट कर पाएंगे।
तो मैं अब थोड़ा सा मैम के साथ डिस्कशन करना चाहूंगा कि मैम और कौन-कौन सी चीजें हैं जो बच्चों को इन दो साल में आ, ये, मतलब चीजें इनको ध्यान रखने की जरूरत है। थोड़ा सा अगर हम सोशल साइड के बारे में भी डिस्कस करें।
आ, बिल्कुल। ये आ, आप लोग अभी टेंथ से इलेवेंथ में आ रहे हैं, तो ये आपके मुझे लगता है एकेडमिक्स वाइज एक बहुत बड़ा जंप होता है, सबसे बड़ा जंप होता है। तो दसवीं में अभी तक आप साइंस पढ़ रहे थे, अभी आपके सब्जेक्ट्स अलग अलग हो जाएंगे, आप जूलॉजी अलग पढ़ोगे, बॉटनी अलग पढ़ोगे, फिजिक्स अलग पढ़ोगे, केमिस्ट्री अलग पढ़ोगे। इनिशियली तुम्हें थोड़ा सा ऐसा फील होगा कि मैम सर बहुत ज़्यादा थोड़ा लोड लग रहा है, अभी जो हमने पढ़ा था अभी थोड़ा बड़ा हो गया है, तो ऑफकोर्स सब्जेक्ट थोड़ा सा बड़ा हो गया है, बट uh, जैसे सर ने बोला कि अगर आप बिल्कुल बेटा डिसिप्लिन के साथ में ना और ये सोच के आएंगे ना कि मेरे को सिलेक्शन लेना है दो साल के बाद, तो आप धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके ना आप जब क्लास में आएंगे तो आप यूज टू हो जाएंगे वैसे पढ़ने के। और मैं तो ये कहती हूँ, अभी आप अपने लक्ष्य के, अगर आप अपने बड़े सीनियर्स को देख रहे होंगे, आप में से बहुत सारे ऐसे लक्ष्य के बच्चे हैं, आप में से नहीं, लक्ष्य के ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने अपनी इलेवेंथ में ये सोच के आए थे कि बहुत जबरदस्त तरीके से पढ़ाई करेंगे, ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे, but due to some reasons consistency नहीं मेंटेन करते हैं, डिसिप्लिन नहीं मेंटेन करते हैं। उनको लगता है अभी बहुत टाइम है, हमारा तो दो साल के बाद neet exam आने वाला है, बट बेटा समय बहुत जल्दी बीत जाता है, बहुत जल्दी समय बीत जाता है। और अगर आप इस समय को बहुत अच्छे से यूटिलाइज नहीं करेंगे तो आप भी फिर उसी कैटेगरी में आ जाएंगे, है ना। तो आपको ये नहीं करना है, ऑफकोर्स हम टाइम टू टाइम आपको बैच के अंदर बताते रहेंगे कि पढ़ाई कैसे करनी है, आ, कैसे आपको अपना शेड्यूल बनाना चाहिए, किस तरीके से पढ़ना चाहिए कि आप बहुत अच्छी एफिशिएंटली पढ़ाई कर पाओ। बट आपको बेटा बहुत पॉजिटिव माइंडसेट के साथ में क्लास में आना है और सीरियसली यही सोच के आना है कि यार बहुत अच्छा, और जेन्युइनली सर और हम और सारे टीचर्स यही फील करते हैं कि आपको इतना प्यारा एक बैच इतने अच्छे प्राइस पॉइंट पर, जेन्युइनली ऐसे बहुत सारे uh, बेटा बच्चे होते हैं, ऐसी फैमिलीज होती हैं जो सर शायद इतना भी अफोर्ड नहीं कर पाते हैं।
नहीं कर पाते, नहीं कर पाते।
तो अगर आपको बेटा इस पॉइंट पे इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो मुझे लगता है एक्सक्यूजेस कोई नहीं देने चाहिए आपको, कोई एक्सक्यूजेस नहीं होने चाहिए बेटा कि ऐसे हो गया वैसे हो गया, मैम ऐसे है, मैम हमारे साथ वैसे है। क्योंकि ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स है बेटा, ऐसे बहुत सारे बच्चों के एग्जाम्पल्स है जिन्होंने कितनी टफ सिचुएशंस में रह के भी ना इस बैच से लक्ष्य बैच में आगे पढ़ के सिलेक्शन लिया है। तो मैं तो ये मानती हूँ कि आप में से जितने बच्चे मुझे देख रहे हैं मैक्सिमम बेटा बहुत अच्छे सिचुएशन में अभी हैं, है ना। तो आपको बस एक बहुत पॉजिटिव नोट के साथ में बैच के अंदर आना है। एंड हम तो मतलब आपको प्रॉमिस कर रहे हैं कि आपको बेस्ट से बेस्ट ऐसी कंटेंट देंगे और ऐसी चीजें बताएंगे जो सिर्फ आपको बेटा एक डॉक्टर नहीं बनाएगी, आपको एक आगे आपकी लाइफ की जर्नी में भी शायद आपको मदद करेगी।
बिल्कुल बिल्कुल मैम।
और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स से हम लोगों की बात होती रहती है, उनके कुछ क्वेरी आते हैं मैम कि हम लोग स्टार्टिंग में तो बहुत जोश से स्टार्ट करते हैं और फिर उसके बाद हमारी स्कूलिंग भी स्टार्ट हो जाती है और स्कूलिंग में हमारी मॉर्निंग की क्लासेस होती हैं और फिर इवनिंग में आप लोगों की क्लासेस होती हैं, तो कई बार थोड़ा सा एक्सर्शन हो जाता है, टाइम टेबल मैनेज करने में दिक्कत आती है।
हम्म।
देखो बच्चों, थोड़ा थोड़ा स्टार्टिंग में आपको लगेगा जब आप स्कूल में पढ़ाई करेंगे और इवनिंग में हमारे लेक्चर पढ़ेंगे, स्टार्टिंग में थोड़ा आपको लगेगा, बट इजी भी तो नहीं है ना। आप ये भी सोचिए कि 30 से चालीस हजार मेडिकल की सीट है, गवर्नमेंट सीट्स, ठीक, और 25 लाख स्टूडेंट उसके लिए कम्पीट कर रहे हैं, तो चीजें इजी नहीं है। मतलब अगर आप ये सोचते हैं कि आपके कंफर्ट जोन में है कि मुझे कुछ करना भी ना पड़े, ठीक है, मैं अपनी ईयरली सारे फंक्शंस भी अटेंड करूं, ठीक है, उसके बाद मैं स्विमिंग क्लास भी जाऊं, उसके बाद मैं जिम भी जाऊं, है ना, उसके बाद मैं घूमने भी जाऊं, फ्रेंड्स की बर्थडे पार्टी भी सेलिब्रेट करूं, तो इतना इजी नहीं है। आपको तपाना पड़ेगा, एक्सर्शन आएगा, कई बार आपका मन करेगा उससे नहीं हो रहा है, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। इजी कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर आप एक प्रॉपर तरीके से चीजों को मैनेज करेंगे, अपने टीचर्स की बात सुनेंगे, हम आपको प्रॉपर गाइड करेंगे, आपका टाइम टेबल आपको बनाकर देंगे, आप उस चीज को फॉलो करोगे तो आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपका स्कूल का भी मैनेज होगा और हमारा भी मैनेज होगा। हम जो चीज पढ़ाते हैं वो बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड होता है। बच्चों, ये दो साल की जर्नी है और अब तकरीबन क्या हो गया है, फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट class 11th का आता है और 50% क्लास 12th का आता है। पहले होता था कि क्लास 11 का सिलेबस ज्यादा आता था, ठीक, क्लास 12 का सिलेबस कम आता था, लेकिन अब चीजें क्या हो गई हैं, बैलेंस हो गई हैं। तो क्लास 11th को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, ठीक। टेंथ से बच्चा एकदम 11th में आता है तो थोड़ा सा चीजें उसको एकदम, जो बुक्स हैं बुक्स का नंबर भी बढ़ जाता है, चैप्टर्स का नंबर भी बढ़ जाता है। तो आप अगर एक अच्छी शुरुआत करते हैं तो आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी। आपको डेली पढ़ लेना पड़ेगा, डिसिप्लिन में रहना पड़ेगा, आपके टीचर्स जो भी आपको नोट कराएंगे क्लास में आपको प्रॉपर लिखना पड़ेगा। कभी कोई क्लास स्किप नहीं करनी है बेटा, कभी कोई टेस्ट स्किप नहीं करना है। अगर आप डेली का डेली रिवाइज करेंगे आपको कहीं पर भी बेटा कहीं पर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप क्लास स्किप करेंगे, एक क्लास का जो टॉपिक होता है वो एक दो क्लास के साथ कनेक्टेड होता है। एक क्लास छोड़ने का मतलब है कहीं ना कहीं आपको दो या तीन क्लास में दिक्कत आने वाली है। तो आप ईमानदार रहिए, जिस जोश के साथ आप स्टार्टिंग के एक हफ्ता क्लास अटेंड करेंगे, इसी मोमेंटम को आपको दो साल के लिए पूरा कैरी करना है। एक क्यूमुलेटिव इफेक्ट है बेटा, हर दिन की मेहनत ऐड होती है। आपको बस पढ़ाई करनी है, आपके टीचर्स आपको जिस तरीके से गाइड करें, ठीक, हम आपके एक तरीके से पेरेंट की तरह भी होते हैं, दो साल आपका पूरा का पूरा ख्याल रखते हैं। तो आपके सिलेक्शन में तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, एक आपकी पढ़ाई, एक आपके पेरेंट्स और एक आपके टीचर्स। तो आपको बस सिर्फ और सिर्फ दो साल आप अच्छे से लगा देंगे, आपका कैरियर बन जाएगा, आपको कहीं पर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी।
और मैम थोड़ा सा एक ये रहता है कि सोशल साइड से इनको कैसे मतलब वो रखना है, डिस्ट्रैक्शन होता है, थोड़ा सा इस पे भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं।
जैसे सर ने बोला ना, अपनी बेटा आपको प्रायोरिटीज क्लियर रखनी पड़ेगी, आपके लिए क्या प्रायोरिटी पे है अभी आपकी प्रायोरिटी। जैसे सर सोशल मीडिया, बहुत सारे बेटा ऐप्स हैं, बहुत सारी चीजें जिससे आप डिस्ट्रैक्ट हो सकते हो, लेकिन अभी आपको खुद को अपनी प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी। आपको लगेगा अरे मैम वो तो घूम रहे हैं, अरे मैम वो तो देखो इतना ये कर रहे हैं। बेटा अभी आपको आपका टारगेट क्या है, आपको वो क्लियर रखना पड़ेगा। मेरी ये प्रायोरिटी है यार, मुझे अभी ये करना है। जब अभी आप बेटा अपनी प्रायोरिटी सेट कर लेंगे ना, तो आप आगे आने वाले सालों में आपको बहुत सारी चीजें ऐसी है जो शायद करने को मिल जाएगी, जो शायद तुम अभी करने का आपको मन कर रहा होगा। और बहुत सारी डिस्ट्रैक्शंस हैं। मैं ये मानती हूँ कि सर जो पढ़ने वाला बच्चा है आ, वो बहाने नहीं बनाता, एक्सक्यूजेस नहीं देता सर।
हम्म बिल्कुल।
पढ़ने वाला बच्चा ये नहीं बोलता कि मेरे को मैं मैं कैसे ऐसे करूं, मैनेज करूं, ये करूं।
हम्म।
मैनेज करने वाला बच्चा मैनेज करता है, वो अपना शेड्यूल प्रॉपरली डिवाइड करता है, दिन को प्रॉपरली डिवाइड करके शेड्यूल बनाता है, उसको फॉलो करता है।
बिल्कुल।
जो एक्सक्यूजेस देने वाले लोग होते हैं सर, वो चाहे स्टूडेंट्स हो चाहे टीचर्स हो, एक्सक्यूजेस देने वाले लोग एक्सक्यूजेस देते हैं बेटा, ये फैक्ट है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो डिस्ट्रैक्शंस बेटा आपको खुद से विलिंगली, आपको खुद से विलिंगली डिस्ट्रैक्शंस को हटाना पड़ेगा, है ना। आपको ये सोचना है कि यार ये मेरा टाइम वेस्ट कर रहा है। आ, आपको मैं एक बात ईमानदारी से बता रही हूँ, बच्चे बोलते हैं मोटिवेशन सर मोटिवेशन कर दो मैम, मोटिवेट कर दो मैम, हम बहुत डीमोटिवेट हो रहे हैं। पर मुझे जेन्युइनली ये लगता है ठीक है हम आपको टाइम टू टाइम मोटिवेट करेंगे। आप बेटा ऐसे तो बहुत सारी मोटिवेशनल वीडियोस है जो आप देख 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 सकते हो, अवेलेबल है आज के डेट में। लेकिन मुझे लगता है जेन्युइनली स्टूडेंट्स को मोटिवेशन पता है किससे आती है? जब आपके बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं, आपको नंबर अच्छे आते हैं ना, तो आप बहुत बहुत अच्छा फील करते हो, फिर आप आगे पढ़ने के लिए और ज्यादा मोटिवेटेड खुश फील करते हो। जैसे ही नंबर आपके खराब आते हैं ना, आपको चाहे मैं कितनी भी मोटिवेशन दे दूं, आपका मन दुखी ही रहेगा। तो अगर आप बहुत बढ़िया से पढ़ाई करते जाओ और अच्छे अच्छे नंबर लेते आओ और, और आपका ग्राफ धीरे धीरे करके ऊपर जाए, स्लोली स्लोली ऊपर जाए, इट्स ओके. क्योंकि यार सब ना अलग अलग लेवल से स्टार्ट करते हैं। अभी मैं देख रही थी कमेंट्स में बच्चे कह रहे हैं हमारे हमने तो कुछ पढ़ा ही नहीं है मैम, हमारा क्या होगा। ठीक है, पहली बात तो आपको सब लोग इतने बेसिक से पढ़ाएंगे कि आपको समझ में आएगा, पर ये बिल्कुल हमने कुछ पढ़ा नहीं है ऐसे आप फिर दसवीं से ग्यारहवीं में कैसे आ गए, है ना। तो ऐसा तो नहीं है कि आपको धीरे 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 करके पढ़ाया जाएगा, बट वही है डिस्ट्रैक्शंस को बेटा विलिंगली, मैं क्या बोल रही थी सर, मैं खुद डिस्ट्रैक्ट हो गई।
मैम बच्चे पूछ भी रहे हैं चैट के अंदर कि आप कैसे बेसिक से पढ़ाएंगे, तो बेटा एकदम बेसिक से उठाएंगे।
हाँ।
जैसे मैं छोटा सा एग्जांपल देता हूं, बॉटनी का जो हम पहला चैप्टर स्टार्ट करेंगे, cell the unit of life. आपके पास एनसीईआरटी किताब, हाँ एक और सवाल आ रहा है कि सर एनसीईआरटी ओल्ड लें या नया एनसीईआरटी लें, रिड्यूस सिलेबस और इस तरह की बातें भी बच्चे कर रहे हैं। बच्चों आपके पास मार्केट में जो न्यू एनसीईआरटी है वो किताब आपको खरीदनी है, ठीक।
दूसरी चीज, हमारा जो पढ़ाने का जो पैटर्न होगा वो बिल्कुल जो एनएमसी का जो नया सिलेबस है उसके बेस पे पढ़ाएंगे और वो सारा का सारा सिलेबस आपकी एनसीईआरटी से मैच करता है। कुछ टॉपिक्स हैं आपके जो नीट के सिलेबस में है, बट वो टॉपिक आपके एनसीईआरटी में नहीं है। ऐसे टॉपिक बहुत ज्यादा नहीं है, कुछ टॉपिक्स हैं, आप उसके लिए बिल्कुल परेशान मत होइएगा। वो सारे टॉपिक्स जो हैं वो हम क्लास में बिल्कुल बेसिक्स से आपको क्लियर कराने वाले हैं। आप एक न्यू एनसीईआरटी खरीद लीजिएगा, बस आपको सिर्फ इतना करना है बेटा।
कह रहे मैम नीट में बहुत कंपटीशन है।
नहीं, कंपटीशन तो देखो बढ़ता जा रहा है, धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, ठीक है।
हर जगह।
हम आपको उस लेवल का पढ़ाएंगे बेटा, और कॉन्फिडेंस रातों रात नहीं आएगा, एक दिन में नहीं आएगा, ठीक है। अभी तक आप में से मैक्सिमम स्टूडेंट को सिलेबस भी नहीं पता है, चैप्टर्स का सीक्वेंस भी नहीं पता है आपको, है ना। आपने बुक्स देख ली होंगी, यार इतनी सारी बुक्स हैं, कैसे होगा, इतनी सारी, इतने सारे बच्चे हैं, सीट्स इतनी कम है। बेटा कॉन्फिडेंस धीरे धीरे आएगा, हम आपको पढ़ाएंगे टू द पॉइंट, आप पढ़ेंगे, हम आपको रिवीजन प्लानर देंगे, आप उन चीजों को फॉलो करेंगे, हम आपके टेस्ट लगाएंगे, आप टेस्ट में अपीयर होंगे, आपके मार्क्स अच्छे आएंगे, फिर मार्क्स थोड़े और बढ़ेंगे, तो धीरे धीरे कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। मैंने कहा ना रातों रात की वाली जर्नी नहीं है कि किसी टेस्ट में कम मिला इसका मतलब ये नहीं कि नीट नहीं निकलेगा, किसी टेस्ट में बहुत अच्छा मिल गया इसका मतलब ही नहीं कि नीट निकल जाएगा, बट हाँ एक अच्छा मार्क्स आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करेगा, आप अगले टेस्ट में और बेहतर करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हो गया वो तो बेटा, न्यू एनसीईआरटी आपको खरीदनी है, ठीक, आपको प्रॉपर अपनी एक नोटबुक रखनी है, पेन रखना है, ठीक है, और जैसे टीचर्स आपके साथ आपको पढ़ाएंगे आपको प्रॉपर नोट्स रख, आपको बनाने हैं। बस एक चीज मैं आपको कहूंगा, ठीक है, हर साल बहुत सारे बच्चे आते हैं, ठीक है, उनमें कुछ ज्ञान देने वाले भी होते हैं कि आप ऐसे कर लीजिए, ये कर लीजिए, वो कर लीजिए।
<laughs> बिल्कुल। बिल्कुल।
बच्चों हर साल आते हैं ये, ठीक है, लेकिन हर साल pw से इतने सारे बच्चे सेलेक्ट होते हैं, है ना। जब उनकी फेलिसिएशन होती है तो आप यूट्यूब पर देखते होंगे, आपके टीचर्स आपको जो भी पढ़ाएंगे, टीचर्स आपको जो बोले बेटा, अगर वो दिन को रात बोले, रात को दिन बोले, बस उनकी बात को फॉलो करना, उनकी बात पर कभी भी शक मत करना, ठीक है। सब बहुत हाईली क्वालिफाइड है, सब बहुत एक्सपीरियंस है, ठीक है। जैसा उन्होंने कहा बस आप उनको फॉलो करिएगा, आपको कहीं पर कोई भी दिक्कत आने नहीं देंगे।
हाँ, क्योंकि अभी आप हो सकता है बेटा 10वीं से 11वीं में आ रहे हैं, आपने अलग सेट ऑफ टीचर्स से पढ़ा है, उनके साथ में आपकी ट्यूनिंग थी, एंड जब आप बैच के अंदर आएंगे तो क्योंकि हम लोग सारे आपको पहली बार ही पढ़ा रहे होंगे, आप भी हमसे पहली बार ही पढ़ा रहे होंगे, पढ़ रहे होंगे, बट धीरे धीरे give us time, give yourself time, एक दो लेक्चर्स आप बढ़िया तरीके से पढ़ाई करो और ज्ञान लेने के लिए आओ। जैसे सर ने बोला ना, ज्ञान लेने के लिए आओ, ज्ञान देने के लिए मत आओ। तो ज्ञान लेने की भावना से आओगे और एक दो क्लासेस अटेंड करोगे तो धीरे धीरे आपकी और हमारी ट्यूनिंग सेट हो जाएगी, और ऐसी सेट होगी बेटा फिर तो आपको सब्जेक्ट से, सर से, सबसे प्यार हो जाएगा, है ना। तो वो
और मैम ये एक चीज और पूछ रहे हैं डमी स्कूल और रेगुलर स्कूल, देखो मेरी एक बात समझिएगा, ठीक है, हर तरह का स्टूडेंट एग्जाम को क्वालिफाई करता है, ठीक है।
बिल्कुल।
अगर मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, अगर आप डमी करा लेते हैं तो होता क्या है, आप मॉर्निंग में स्कूल नहीं जाएंगे, आपके पास सेल्फ स्टडी का टाइम काफी ज्यादा होगा। बट आपने डमी करा लिया और आप दस साढ़े दस बजे सो के उठ रहे हैं और मम्मी को कह रहे हैं मम्मी पांच आलू के पराठे दे दो, ठीक है, और फिर आप अपना खा पी के दो ढाई बजे से पढ़ने बैठ रहे हैं बेटा, उससे अच्छा है तो आप स्कूल जाइए, बहुत सारी चीज है जो आप स्कूल के अंदर सीखेंगे, ठीक।
<laughs> बिल्कुल सही बात बोली।
दूसरी चीज, अब जो स्कूल जा रहा है सर, तो भाई जो स्कूल जा रहा है उसका भी कोई लॉस नहीं है, स्कूल में भी वो जाके कुछ ना कुछ पढ़ रहा होगा, कुछ ना कुछ सीख रहा होगा। तो अगर आप डमी करा के उस टाइम को प्रॉपर यूटिलाइज करते हैं अपने कैरियर के लिए तो डमी बेस्ट है। बट अगर एक स्टूडेंट जो अपना प्रॉपर स्कूल जाता है, शाम को हमारी क्लास अटेंड करता है, वो भी अपना नीट का एग्जाम निकालता है, तो इसमें कुछ नहीं है। इंपॉर्टेंट है टाइम मैनेजमेंट, आप किस तरीके से, ठीक है, क्वालिटी ओवर क्वांटिटी, आप किस तरीके से चीजों को रिवाइज करते हैं।
हाँ।
एक होता है ना कि मैं दस घंटे पढ़ता हूं, वो पांच घंटे पढ़ता है, भाई डेली हम आपको पढ़ा रहे हैं, आप डेली उसका रिवीजन करिए, ठीक है, आप इस पे चलिए, ठीक है, ये मेरा कहने का मतलब है।
बिल्कुल बिल्कुल सर। बाकी और भी बातें बहुत सारी होंगी, अब बैच के अंदर आओगे तो, है ना। क्लास की टाइमिंग्स हम बता रहे हैं बेटा, क्लास की टाइमिंग्स हम बिल्कुल बता रहे हैं।
हम्म। क्लास की टाइमिंग अभी हम आपको बताएंगे बेटा, पूरा यहाँ पे स्लाइड लिखाएंगे।
हाँ।
एक दिन में आपकी जो, अ, दो क्लासेस रहा करेंगी और एक क्लास की जो ड्यूरेशन होगी वो एक घंटा पैंतालीस मिनट की होगी।
हाँ।
बीच में आपको एक अच्छा खासा ब्रेक भी मिलेगा जहां आप चाय पानी कर सकते हो घर के अंदर, ठीक है, या फिर आपको जो टीचर ने पढ़ाया है उनके जो नोट्स हैं उनको आप पंद्रह बीस मिनट के अंदर रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है, आप इस तरीके से भी टाइम को यूटिलाइज कर सकते हैं। नोट्स कैसे बनाएं बेटा, एक बार क्लास स्टार्ट होने दीजिए, आपको प्रॉपर बताया जाएगा।
हम्म।
जब मैं वहां टॉपिक लिखूंगा आप टीचर के साथ साथ उसको उतारेंगे, ठीक है, और अपने आप आपके नोट्स बनते जाएंगे। हम आपको पढ़ाएंगे, प्रॉपर एनसीईआरटी बेस पढ़ाएंगे, उसके ऊपर बेस पीवाईक्यू क्वेश्चंस भी आपको कराएंगे, उससे टॉपिक से रिलेटेड एनसीईआरटी भी यहां पर लगाएंगे, आपको एनसीईआरटी से प्रूफ करेंगे कि जो मास्टर पढ़ा रहा है वो वही पढ़ा रहा है जो नीट में आता है, वो नहीं पढ़ा रहा जो हमें आता है, ठीक है।
हम्म।
आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, बस डिसिप्लिन रहिएगा, सिंसियर रहिएगा, प्रॉपर कॉपी पेन लेकर आइएगा और फर्स्ट दिन से पढ़ाई करिएगा। सिर्फ ये चाहिए बेटा, और कुछ नहीं चाहिए। कौन कौन सी बुक लेनी है?
बिल्कुल बिल्कुल।
अभी कोई बुक नहीं लेनी, अभी कोई बुक नहीं लेनी, कुछ नहीं लेना।
हाँ फिलहाल।
नहीं सर लेनी तो होगी, पीवाईक्यू की प्रैक्टिस करनी होगी। हम आपको बहुत सारे डीपीपी देंगे क्लास में, जब भी आपका लेक्चर कंप्लीट होगा उसके ऊपर बेस आपकी डेली प्रैक्टिस शीट जाएगी और वो आप सॉल्व किया करेंगे, ठीक। और उससे रिलेटेड जो उसकी जो सॉल्विंग होगा, उसका जो वीडियो सॉल्यूशन होगा, वो भी हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। तो अभी आपको कोई भी बुक नहीं खरीदनी है।
अगर आपको एडिशनल क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं तो हमने, हमारे पास है बेटा, हमारे मॉड्यूल्स भी हैं कुछ। अगर आपको लगता है, हम हमेशा कहते हैं अगर आपको लगता है कि आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, हमें और क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, तो आप आगे हम बताएंगे आपको, मॉड्यूल्स आप ले सकते हो। और कौन सी बुक्स है, क्या क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, नोट्स कैसे बनाने हैं, आप क्लास में आओ बेटा। क्लास में आओगे तो क्लास में हर टीचर आपको फिजिक्स में कैसे बनाने हैं, बॉटनी में कैसे बनाने हैं नोट्स, जूलॉजी में कैसे बनाने हैं, we will guide you in the classroom, ठीक है ना।
मॉड्यूल भी कह रहे हैं आप, बिल्कुल मॉड्यूल ले भी सकते हैं हार्ड कॉपी, और मॉड्यूल्स के आई थिंक मैम पीडीएफ भी हम लोग प्रोवाइड करते हैं। तो हमारे जो मॉड्यूल्स होते हैं उनके पीडीएफ भी आपके ऐप में प्रोवाइड कराए जाते हैं, बट आप मॉड्यूल्स भी परचेज कर सकते हैं। वो सारी चीजें अब हम आपके साथ वन बाय वन यहां पर एक सिस्टमेटिक वे में आपके साथ अब चीजों को हम डिस्कस करने वाले हैं।
श्योर।
PDF notes of each class will be uploaded on PW app. जैसे ही आपकी क्लास कंप्लीट होगी, उस लेक्चर पे जो भी नोट्स हैं, जो भी मैम ने सर ने यहां पर पढ़ाया है, वो ऑटोमेटिकली आपके ऐप में अपलोड हो जाएंगे। तो आप नोट्स हमारे साथ साथ बनाते रहिएगा, ठीक है, पूरा का पूरा। और हमारे जो हैंड रिटन नोट्स हैं यहां पर, ये आपके ऐप के अंदर आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे।
ये पीडीएफ नोट्स बेटा बहुत सारे लोग इसको कामचोरी के लिए भी यूज करते हैं कि हम क्लास में नोट्स नहीं बनाएंगे और हम पीडीएफ से छाप लेंगे, जो कि बहुत ही गलत प्रैक्टिस है बेटा। ये बहुत ही गलत प्रैक्टिस है। आप क्लास में आपको सफिशिएंट टाइम दिया जाता है कि आप साथ के साथ नोट्स बना सको और आपको नोट्स क्लास में ही बनाने चाहिए। आप कोई भी चीज अगर बिना लिखे बेटा सिर्फ सुनते जा रहे हो, उससे आपको टॉपिक पे होल्ड नहीं बन सकता। आपको क्लास में नोट्स बनाने पड़ेंगे। This is just for support. By chance कोई चीज छूट गई है, कोई चीज मिस हो गई है, तो this is there for you. By chance आप किसी बेटा हो सकता है इमरजेंसी सिचुएशन में by chance worst to worst आप क्लास अटेंड नहीं कर पाए, आपके लिए उस वक्त में ये हेल्पफुल होगी। बट इसे बेटा काम चोरी के लिए यूज नहीं करना, आपको मिलेगा जरूर बट यूज उस तरीके से मत करना, गलत तरीके से।
Daily practice problem with their video solution in quiz format. मान लीजिए आपको सेल थ्योरी पढ़ाया गया, ठीक है, या मान लीजिए आपको माइटोकॉन्ड्रिया टॉपिक पढ़ाया गया और क्लोरोप्लास्ट पढ़ाया गया, तो माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट के ऊपर बेस 15-20 अच्छे क्वेश्चंस आपको एक प्रैक्टिस शीट की फॉर्म में मिलेंगे, जिसको आप खुद अटेंड कर सकते हो ऐप में और देख सकते हो आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। मान लीजिए 15 में से 5 क्वेश्चन आपके गलत हुए, तो इन सभी क्वेश्चंस का वीडियो सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। आप इन 5 क्वेश्चंस का वीडियो सॉल्यूशन देख सकते हो। Peer to peer doubt solving will be provided. आपके जो भी क्वेश्चंस, आपके जो भी डाउट्स आएंगे, आप वहां पर क्वेश्चन कर सकते हो। और जो टीम है हमारी काफी एक्टिव है, 1 से 2 घंटे के अंदर आपके वो जो डाउट्स हैं उसको हम क्लियर करने की पूरी की पूरी कोशिश करेंगे।
इनफैक्ट ये peer to peer doubt solving में आप जो हमारा कम्युनिटी सेक्शन है जहां आप डाउट्स पूछते हैं, आपके खुद के अर्जुना में पढ़ते हुए आपके साथ के बच्चे, वो भी आपके डाउट्स बेटा सॉल्व कर सकते हैं। तो that is also a feature which is useful instead of बेटा वेस्टिंग टाइम। हालांकि मैं कहूंगी कि बेटा टाइम पास करने के लिए उसको यूज नहीं करना, आप अगर जेन्युइनली, अ, अ, एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं तो आप पीयर टू पीयर उसमें भी आपके क्लास के बच्चे एक दूसरे के डाउट्स भी सॉल्व करेंगे। बैक एंड पे जैसे सर ने बोला कि आपके पास ऑप्शंस है कि आप डाउट पूछ सकते हो, वो भी आगे स्लाइड्स में हम आपको मेंशन करेंगे डाउट्स पूछने कैसे हैं। तो वहां पे बेटा हमारी पूरी टीम होती है, इनफैक्ट हम भी पर्सनली डाउट आपके केटर करते हैं, अ, ताकि आपके डाउट्स बेटा ना रहे, है ना।
Schedule test will be held according to the planner. तो आपके जो भी एक टेस्ट की एक डेट होती है कि वो टेस्ट फोर्टनाइटली लेने हैं या थ्री वीक्स में लेने हैं, एक प्रॉपर आपको एक शेड्यूल मिलेगा कि भैया इस डेट में आपके टेस्ट होने वाले हैं, उसका सिलेबस टाइम पर कंप्लीट कराया जाएगा और आप उसके अकॉर्डिंग अपनी preparation करेंगे। ठीक है, क्योंकि आप कुछ भी पढ़ लें, अगर आपके रेगुलर टेस्ट नहीं होंगे तो आपकी जो परफॉर्मेंस है आप उसको इवेल्युएट नहीं कर पाएंगे बेटा।
सबसे इंपॉर्टेंट है। और ये टेस्ट में ना सर हमेशा बच्चे ये बोलते हैं हमारी तो तैयारी नहीं हुई सर, neet से पहले।
मैम ये भी कहते हैं कि तैयारी नहीं हुई, हम लोग टेस्ट नहीं देंगे, मार्क्स कम आएंगे तो हमारा कॉन्फिडेंस गिर जाएगा।
हाँ। हाँ।
बेटा एक चीज याद रखना, पहली चीज क्लास नहीं छोड़नी, दूसरा टेस्ट नहीं छोड़ना। कभी ऐसा हुआ कि preparation थोड़ी कम हुई है, कोई बात नहीं, सिक्सटी परसेंट सिलेबस ही तैयार है, कोई बात नहीं, सिक्सटी परसेंट सिलेबस के बेस पे टेस्ट दे दे, फोर्टी परसेंट स्कोर करके आ, लेकिन टेस्ट कभी मत छोड़ना। आज आपको बता देते हैं कि neet का सिलेक्शन जो होता है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ना कभी क्लास छोड़ना ना कभी टेस्ट छोड़ना। preparation हो या ना हो, पहली चीज तो preparation करनी है। वन परसेंट किसी टेस्ट के लिए हुआ कि मेरी preparation नहीं है, बेटा एग्जाम कभी मत छोड़ना, कभी भी मत छोड़ना।
हम्म, बिल्कुल।
All India test series will be provided according to the test planner. बेटा एक एआईटीएस जिसको आप टेस्ट बोलते हैं, ऑल इंडिया लेवल पे आपका टेस्ट किया, किया जाएगा हर चैप्टर का, जिसमें हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं ऑल इंडिया लेवल पर वो सब कंपीट करेंगे। देखिए एक, एक होता है ना कि मैं, मैं स्कूल का टॉपर हूं, है ना, या एक होता है कि मैं इस एरिया का टॉपर हूं, या मैं इस रीजन का टॉपर हूं, या स्टेट का टॉपर हूं, एक पूरे उसका टॉपर हूं। तो जब इतना बड़ा आपका सैंपलिंग साइज इतना बड़ा होगा, एक पूरे इंडिया लेवल पे स्टूडेंट्स के बीच में आप कंपीट करेंगे, आपको रैंक पता चलेगा, तो बच्चों कहीं ना कहीं आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा अगर आप बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं। तो ये सीरीज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल टेस्ट बिल्कुल स्किप नहीं करना है। Revision classes will be provided after syllabus completion. एक बार आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो हम उन सभी चैप्टर्स की आपको रिवीजन क्लास भी दिए, दी जाएगी। और मैम जब हमारे एआईटीएस वगैरह होते हैं तो इसका जो भी सिलेबस होता है जिस भी टेस्ट का, कि मान लीजिए बॉटनी में दो चैप्टर आ रहे हैं, जूलॉजी में दो चैप्टर आ रहे हैं, तो हम उसका रिवीजन क्लास भी प्लान करते हैं, है ना, उनकी रिवीजन क्लास भी आपको दी जाती है। उस टाइम हम मान लीजिए जो भी चैप्टर आ रहे हैं उससे पहले दो दिन पहले, तीन दिन पहले, चार दिन पहले आपको प्रॉपर रिवीजन क्लास भी दी जाएगी। तो आप बिल्कुल भी किसी चीज की कोई चिंता मत करिएगा।
हम्म।
The complete course will be accessible to all the students until the NEET 2026 exam.
करेक्ट।
मैं थक गया मैम, <laughs> अब आप बोलो।
मतलब 2026 तक, ऐसा नहीं है कि आपने इस साल पढ़ा तो मैम फिर वो बैच का एक्सेस हमारे पास से चला जाएगा, नहीं। जब तक आपका बेटा नीट का एग्जाम नहीं हो जाता तब तक आपको Arjuna neet 2025 बैच का एक्सेस आपके पास रहेगा, तो उसका भी कोई लोड नहीं लेना है।
बॉटनी और जूलॉजी की आप अलग-अलग बुक, एक अलग-अलग नोटबुक बनाइए, वो बेटर रहेगा आपको, है ना।
हाँ बिल्कुल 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 अलग बिल्कुल अलग अलग नोटबुक।
वो पूछ रहे हैं बॉटनी जूलॉजी का एक ही अलग-अलग बनाइए बेटा, है ना।
हम्म
चीज एक ही है, बायोलॉजी है, पेपर पूरा मिक्स आएगा, लेकिन आप अलग-अलग बनाइए, इससे आपको इजी रहेगा बेटा।
हाँ, batch starts from eighth of April, Monday से बैच स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का बेटा। It will end around eighteenth of January 2025, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी आपको पता ही है बेटा, ये आपके चार सब्जेक्ट्स होंगे। Mode of lectures live online, आपकी क्लासेस वैसे लाइव होंगी। हमने पहले भी आपको बताया कि एवरी डे दो क्लासेस होंगी। और देखो शेड्यूल में लिखा है two classes per day, classes will be held for six days per week. बेटा ये जो सिक्स डेज लिखा हुआ है ना, इनिशियली आपकी classes five days a week होगी। अभी मैं शेड्यूल में आपको दिखा भी दूंगी। इनिशियली आपकी five days a week class होगी, उसके बाद आपका एक समर वेकेशन वाला टाइम होता है, उसमें सिक्स डेज आपकी क्लास लगेगी, पर एक दिन में आपकी दो क्लासेस लग रही है और एक क्लास का ड्यूरेशन है एक घंटे पैंतालीस मिनट और दो क्लासेस के बीच में आपको हाफ एन आवर का गैप मिल जाएगा, जहां सर ने बोला ना चाय नाश्ता करना है, जो करना है बेटा वो आप कर सकते हो।
और मैम बच्चा लिख रहा है कि क्लास में हम स्टार्टिंग में पहले रफ नोट्स बनाने, फिर क्लास कंप्लीट होने के बाद फिर करें।
हाँ
ये काम मत करना बेटा, लिखू बन जाएगा, पोथी पुथरा रखेगा पूरा हिसाब, है ना। जो भी करना है रनिंग क्लास में करना, हम आपको प्रॉपर टाइम देंगे लिखने के लिए। एक स्लाइड हमने लिखा, हम थोड़ा सा साइड में भी हो जाएंगे, ठीक है, लेकिन बाद में मत करना, नहीं तो आप कभी पढ़ नहीं पाएंगे, आप नोट्स ही बनाते रहेंगे बेटा।
और सर वो शुरू शुरू में करेंगे फेयर और रफ, फेयर और रफ, बाद में तो बाद में मौत आएगी, तुम चार सब्जेक्ट पढ़, फिर तुम्हें ऐसा लगेगा अरे बैकलॉग, बैकलॉग तो बेटा तुम्हारा जन्म सिद्ध अधिकार है ना वो तो तुम बेटा इधर उधर की ये वाली चीजें मत करो, एक ही बार में क्लास में नोट्स बनाना है, सफिशिएंट टाइम होता है।
<laughs> हाँ, ऐसा नहीं करना बेटा। <laughs>
तुम एक बार क्लास में आके देखो, तुम्हें सफिशिएंट टाइम मिलेगा नोट्स बनाने का, ठीक है। Complete coverage of eleventh boards and NEET syllabus, कहने का मतलब है आपको क्लास में बिल्कुल बेटा बोर्ड्स की जो पढ़ाई, बेटा बोर्ड्स और नीट की पहली बात अलग अलग पढ़ाई नहीं होती है, पैटर्न जो होता है वो अलग होता है, एक में सब्जेक्टिव दे रहे हो, एक में ऑब्जेक्टिव दे रहे हो, बट सिलेबस थोड़ी अलग होता है। वही एनसीईआरटी बोर्ड्स में भी है, वही एनसीईआरटी नीट में भी है। हम आपको एनसीईआरटी को बहुत बढ़िया और अच्छी तरीके से डिस्क्राइब करके समझाते हैं, तो सिलेबस तो अलग है ही नहीं। और आपको बेटा सब्जेक्टिव की भी कैसे तैयारी करनी है, इनफैक्ट सब्जेक्टिव के पेपर्स भी होते हैं सर।
सब्जेक्टिव के पेपर भी होते हैं और काफी स्टूडेंट लिख रहे थे कि हम बिहार बोर्ड के हैं, हम जे के बोर्ड के हैं, अदर अदर स्टेट के हैं, तो हमारा कैसा होगा।
हाँ।
बेटा नीट का जो preparation है वो एनसीईआरटी बेस्ड है, हम उसी को लेके चलेंगे और आपकी बोर्ड्स की जो बुक है, हमारी बोर्ड्स का जो कंटेंट है वो मोर और लेस सेम ही है। कोई हो सकता है कि कोई एक आधे टॉपिक में आपके यहाँ लिखने में थ्योरी ज्यादा लिखनी पड़ती हो, वो ज्यादा डिटेल में होगा, बस एक दो टॉपिक के साथ ऐसा हो सकता है। बट जो कॉन्सेप्ट होता है वो तो हमेशा एक कॉन्सेप्ट ही होता है, वो कभी शॉर्ट या डिटेल में नहीं होता है। ठीक है, अगर आपको माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ाना है तो उसका एक प्रॉपर कॉन्सेप्ट होगा, तो आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी। आप किसी भी स्टेट बोर्ड को हो, आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी। आप क्लास अटेंड करिए, अननेसेसरी बिल्कुल पैनिक मत होइए।
ये आपका बेटा शेड्यूल है एट्थ ऑफ अप्रैल से लेके फोर्टीन ऑफ मई, जो मैं आपको बता रही थी। इनिशियली आपकी फाइव डेज अ वीक क्लास होगी, मंडे से फ्राइडे, पर डे टू क्लासेस हैं बेटा आपकी। आप जैसे यहाँ पे देख पा रहे हो, मंडे ट्यूसडे आपकी फर्स्ट फोर से फाइव फोर्टी फाइव जूलॉजी की क्लास होगी और फिर आपकी बेटा हाफ एन आवर का ब्रेक है और सिक्स फिफ्टीन से एट पी एम फिर दूसरी क्लास है। ये शेड्यूल है, आप देख सकते हो, zoology chemistry, zoology chemistry, physics chemistry, physics botany, physics botany, ये फॉलो हो रहा है बेटा आपका फोर्टीन मई तक। फिर फिफ्टींथ ऑफ मई से थर्टीएथ जून तक जो शेड्यूल लगा हुआ है बेटा, उसमें आपकी six days a week class होने वाली है। अगेन क्लास पर डे सिर्फ दो ही क्लास होगी और ये शेड्यूल इनफैक्ट आपको बेटा यहाँ पे याद नहीं करना है कि शेड्यूल मैम यहीं पे याद करना पड़ेगा कि नहीं, आपको अभी हम बताएंगे बेटा आपको ऐप कैसे यूज करना है, क्योंकि इलेवेंथ के बच्चों के लिए सर ये बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है।
हम्म।
और मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस है कि बैच के अंदर बच्चे पहले दिन आके ना सब्जेक्ट पढ़ने से ज्यादा ये पूछते हैं मैम ये नहीं खुल रहा है, क्लास नहीं चल रही है, लाइव नहीं चल रहा है, डाउट कैसे ले मैम, ये कैसे करे, वो कैसे करे। तो क्योंकि बेटा आप नए हो तो आपको आगे हम जो बताएंगे ऐप को आपने यूज कैसे करना है, ऐप बहुत यूजर फ्रेंडली है बेटा, आप बहुत इजीली कर सकते हो। बट फिर भी मैं कहूंगी आप बहुत ध्यान से वो चीज सुनना ताकि आपको बेटा बाद में मौत ना आए इस चीज के लिए, ठीक है। कि चलाना कैसे ऐप, क्लास कहाँ पे मेरे को मिलेगी, लाइव कैसे शेड्यूल होगा, डाउट किस जगह पे जाके पूछूं। अभी कुछ बच्चे ये भी पूछ रहे हैं बैच कैसे खरीदूं, तो वो भी आगे अभी हम आपको बताएंगे, ठीक है।
हम्म।
ये सारा शेड्यूल आपको ऐप में ही मिल जाएगा, everything is there in the app. अच्छा, एक बेटा आपने बैच इन्फिनिटी, आप चाहो तो आप बैच इन्फिनिटी परचेज कर सकते हो, आप चाहो तो इन्फिनिटी स्किप भी कर सकते हो। दोनों में बेटा बहुत मेजर डिफरेंस नहीं है। इन्फिनिटी में आप देखोगे तो आपको बेटा खजाना का एक्सेस मिल जाएगा।
खजाना।
खजाना में आपको हमारे pw के सारे ऑलमोस्ट टीचर्स के लेक्चर्स आपको पहले से प्रोवाइडेड होंगे। हालांकि हम हमेशा कहते हैं आप एक ही टीचर को फॉलो करो, आपको जिनको भी फॉलो करना है आप एक टीचर को फॉलो करो। जो बच्चा इस धुन में रहता है ना बेटा कि मैं इससे भी थोड़ा पढ़ लेता हूँ, मैं इससे भी थोड़ा पढ़ लेता हूँ, अरे सर आपने ये नहीं बताया सर, सर मैंने खजाना में पढ़ा था ये ये
मैम कई बार क्या होता है, हम लोग खाना खाने के लिए जाते हैं, है ना, 400-500 की थाली मिल जाती है, महाराजा थाली, उसमें कम से कम 15-16 कटोरियां रखी होती हैं, किसी में पनीर है, किसी में दाल मखनी है, किसी में ये है, किसी में वो है, और दो रोटी रखी होती है और एक पापड़ रखा होता है।
हम्म हम्म।
तो आधे लोगों को यही समझ नहीं आता कि किससे खाऊं, इससे खाऊं या इससे खाऊं, इससे खाऊं। तो बेटा कई बार जब रिसोर्स बहुत ज्यादा होते हैं ना, वो चीज भी नेगेटिव हो जाती है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
उन स्टूडेंट्स के लिए जो किसी एक पर्टिकुलर टीचर पर ट्रस्ट नहीं करते हैं, या वो किसी पे भी नहीं, वो किसी के भी नहीं होते, है ना।
नहीं, बिल्कुल।
इनसे करूं, इनसे करूं, इनसे करूं, ऐसे नहीं।
थाली का बैंगन।
आप एक बार जब एक टीचर को फॉलो कर रहे हैं तो आप पूरे साल उन्हीं से पढ़िए, ठीक है न, वरना देखो पेट उसी का भरा है जिसने एक दाल और एक सब्जी के साथ खाया, प्रॉपर तरीके से खाया, ठीक है। तो आप एक ही को फॉलो करिए बेटा, ये चीज बहुत जरूरी है, एकदम इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। आप पढ़ेंगे अपने लिए पढ़ेंगे, अपने पेरेंट्स के ड्रीम के लिए करेंगे, ठीक है। वरना हमारी देखिए
मुझे मतलब बिल्कुल बिल्कुल सर सही बात बोल रहे हैं। देखो जित बेटा ये पता है क्या आपका खुद का नुकसान है, हमारा, मैं और सर तो फिर भी उतने ही बच्चों को पढ़ा रहे होंगे, है ना?
हम तो उतने ही पढ़ाएंगे, हमारी सैलरी भी टाइम पर आएगी बेटा, है ना। लेकिन कहीं ना कहीं हमें लगता है कि जब हम इतनी मेहनत करके पढ़ा रहे हैं तो बच्चा हमारी बात को सुने और उस सैलरी के साथ हम जस्टिस तब और अच्छे से कर पाएंगे जब आप हमारी बात सुनेंगे, आपका सिलेक्शन होगा, आप मेडिकल कॉलेज में जाएंगे। मैं आपसे हर बार 10 मिनट में एक ही चीज रिपीट कर रहा हूं कि बस अपने टीचर्स की बात मानना, जैसे वो कहेंगे बिल्कुल बेटा वैसे करना है आपको।
बिल्कुल। हाँ, ये बेटा आपको हमारे कंटेंट टीम में नहीं आना है कि इस यहाँ पे ये वहां पे वो, नो कंफ्यूजन बेटा, with confusion nothing goes well, so you don't have to be confuse, you have to be focused. जहां पे बेटा देख रहे हो एक ही जगह, ठीक है, फोकस करके पढ़ना है। तो this there is an option batch infinity. हो सकता है कई बार आपको ना आगे आगे का थोड़ा सा मैं पढ़, पहले से थोड़ा पढ़ लेता हूं ताकि मेरे को ना आगे लेक्चर में और बढ़िया से समझ में आए, उस चीज के लिए आप कर सकते हो। खजाना है।
Access of all upcoming batch version, इसमें आपके जो भी आगे बैचेस आएंगे, Arjuna 2.0, 3.0, 70.0, ठीक है, जितने भी बैचेस आएंगे आपको सारा का सारा वर्जन फ्री में मिलेगा, उसी के अंदर आपको मिलेगा, ठीक।
Yes yes, one two three point two <laughs> सहायक मिलेगा।
एनसीईआरटी पिटारा ये बहुत बहुत बढ़िया चीज है। मान लीजिए एनसीईआरटी का कोई भी टॉपिक ले लीजिए, ठीक है, हर टॉपिक के ऊपर बेस एकदम एनसीईआरटी बेस एकदम रिलेवेंट क्वेश्चन बनाए गए हैं। एक टॉपिक पढ़ा उसके ऊपर बेस तीन एमसीक्यू किए, एक टॉपिक पढ़ा उसके ऊपर बेस पांच एमसीक्यू किए, ये एनसीईआरटी पिटारा के अंदर आपको मिलने वाला है। Access of all online test series, जो भी आपके टेस्ट होंगे ऑनलाइन सबका एक्सेस आपको इसी के अंदर सेम अमाउंट पे करने के बाद आपको मिल जाएगा।
test series सहायक है बेटा आपके पास, आपके पास मेंटरशिप है, आप
मेंटरशिप, आपके जो भी, जो भी आपके सीनियर्स हैं, जो भी अभी किसी मेडिकल कॉलेज में है, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर या सेकेंड ईयर में है, ठीक है, जो आपका नीट का एग्जाम क्वालिफाई करके गए हैं, उनके साथ अब वो एक तरीके से एक मेंटोर का काम करेंगे, आपको गाइड भी करेंगे, ठीक है, कहाँ आप सही कर रहे हैं, कहाँ आप गलत कर रहे हैं। हम तो रहेंगे ही रहेंगे, उनसे भी आपको गाइडेंस मिल सकती है।
आप उनसे बहुत रिलेट कर पाते हो क्योंकि कई साल पहले शायद वो आपके जगह पे थे, तो आप उनसे बहुत रिलेट कर पाते हो और वो आपको ये भी बताते हैं कि उन्होंने क्या गलतियां की थी जो आपको नहीं करनी है और उन्होंने क्या सही किया था जिसके वजह से आज वो जहां पे भी है बेटा वहां है। तो this is also there. And Sahayak is infinite question practice. But again, if you do not even buy this beta, you have the normal Arjuna NEET 2025, then also don't you don't have to worry. That is also sufficient. हमने बोला ना बेटा, you have to understand, आपको खुद से समझना है आपको जरूरत है या नहीं है। ओवर ईटिंग नहीं करनी है ना, जो आपको जरूरत है आप उस चीज को लीजिए। नो योर फैकल्टीज, मुझे लगता है ये बात आपको पहले से पता है, फैकल्टीज बच्चे सर बहुत अच्छे से जानते हैं।
ये वहां मालूम ही है, फिजिक्स में आपको आयुष सर पढ़ाएंगे, है ना, बहुत जबरदस्त फैकल्टी है और सर की एनर्जी आपने देखी भी थी और सर एकदम वेट कर रहे हैं, सर भी मैम भी हम भी, कि आप आए क्लास में। और सर आप क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, JEE advance, NEET, MBBS, gold medalist, ऐसी कोई चीज नहीं है जो सर ने नहीं निकाली है। थर्टीन इयर्स टीचिंग एक्सपीरियंस है, बहुत जबरदस्त पढ़ाते हैं। और एक लाइन इनके लिए फेमस है जो ये बोलते हैं कि बिना पेन उठाए ये क्वेश्चंस को सॉल्व करा देते हैं, ठीक है।
हम्म, बिल्कुल।
तो बहुत इंटेलिजेंट टीचर हैं, आपको बहुत मजा आएगा। सर ने इस बार प्रचंड सीरीज में पढ़ाया है, पूरी की पूरी सीरीज कंप्लीट की है सर ने, और यकीन के बैच में भी सर ने पढ़ाया है, और लास्ट ईयर सर यकीन 3.0 में भी पढ़ा रहे थे। तो सर बहुत जबरदस्त फैकल्टी है। फैकल्टी पे तो बेटा कभी भी शक मत करना, ठीक है। इंडिया की बेस्ट फैकल्टी आपको इस बैच में पढ़ाने वाली है। तो सर के बारे में तो मैं क्या बोलूं।
आप बैच में आओ बस,
सुधांशु सर ऑलरेडी, सर को भी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है, सर ऑलरेडी बहुत सारे बैचेस में पढ़ा रहे हैं, ठीक है। आप कोई भी सीरीज देख लीजिए, कहीं पर भी देख लीजिए, उम्मीद सीरीज हो या प्रचंड सीरीज हो, यकीन के बैचेस हो, यकीन 2.0 हो या लास्ट ईयर यकीन 2.0 पढ़ाना हो, ठीक है, या यकीन 4.0 हो, ठीक है, या मैं, अ, अर्जुनास के पुराने बैचेस की बात करूं, लास्ट ईयर के बात करूं, ऐसा कोई बैच नहीं है जहां सर ने ना पढ़ाया हो। और हार्डली मुझे नहीं लगता ऐसा कोई स्टूडेंट होगा जो ट्वेल्थ या ट्वेल्थ पास होगा जो सर को नहीं जानता हो, ठीक है। तो मैं सर का इंट्रोडक्शन क्या बोलूंगा, ठीक है, आप, आप देख लीजिए, आप, आप पढ़ेंगे आपको मजा आ जाएगा बेटा।
आप क्रेडेंशियल्स देख ही रहे हैं बेटा। He has mentored 1 lakh plus students for NEET examination and he has mentored top 100 AIR ranks in NEET and JEE Advanced. तो बहुत अच्छे क्रेडेंशियल्स है, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। और जितने भी सर नाम बता रही, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे शायद जो पहली बारी आए हैं, तो all these names that sir is taking, Yakeen, Prachand, Lakshya, these are all our batches. तो इन सारे बैचेस में, काफी सारे बैचेस में सर ने भी पढ़ाया हुआ है, आयुष सर ने भी पढ़ाया हुआ है।
योगेश सर बहुत जबरदस्त टीचर हैं, काफी टाइम से सर कोटा में पढ़ा रहे हैं। जो आप सुनते आए हो कि कोचिंग की मंडी होती है कोटा, काफी टाइम से सर कोटा में पढ़ा रहे थे, ऑफलाइन में भी पढ़ा रहे थे, ऑनलाइन में भी सर ने पढ़ाया है। इस बार आप सर का भी उठा के देख लीजिए, चाहे प्रचंड सीरीज हो या, या उम्मीद सीरीज हो या फिर लास्ट ईयर की उम्मीद सीरीज हो या फिर यकीन 2.0 बैच हो, ठीक है। तो सर आपको हर बैच में मिलेंगे, बहुत बेसिक से सर पढ़ाते हैं, बहुत अच्छी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ाते हैं और बच्चे सर के फैन हैं, ठीक। यहाँ सारे टीचर एक से एक खतरनाक टीचर हैं, ठीक है। इंट्रोडक्शन क्या दे सर के बारे में, आप, आप बस बैच में आइए, आपको मजा आएगा।
मोहित सर ये तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के बादशाह हैं, काफी टाइम से सर भी कोटा में पढ़ाते थे, ठीक। और सर का इंट्रोडक्शन देने की भी मेरे को जरूरत नहीं है, है ना।
उस दिन वो कोई तो सर बता रहे थे कि सर के वो बहुत फेमस है उस जुगाड़।
जुगाड़, मतलब आपको इस तरीके से जहां पर शॉर्ट ट्रिक बतानी जरूरी है वहां पर शॉर्ट ट्रिक पढ़ाएंगे, और जहां आपको पूरा कॉन्सेप्ट देने की जरूरत है तो वहां पूरा खतरनाक कॉन्सेप्ट देंगे। सर कोई भी सीरीज देख लीजिए, उम्मीद देख लीजिए, प्रचंड देख लीजिए, यकीन 2.0 देख लीजिए, यकीन के दूसरे बैचेस देख लीजिए, ठीक है, अर्जुनास के पुराने बैचेस देख लीजिए, लक्ष्य के पुराने बैचेस देख लीजिए, लक्ष्य के नए बैच देख लीजिए। ऐसा कोई बैच नहीं होता जहां सर का नाम नहीं होता और सर से पढ़ के बच्चे इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट मेडिकल कॉलेज में गए हैं। जो भी बच्चा ट्वेल्थ क्लास में है या ट्वेल्थ पास आउट है, मुझे नहीं लगता कि एक भी बच्चा आपको ऐसा मिलेगा, आप पूछ लीजिएगा, जो मोहित सर को ना जानता हो, ठीक।
इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो बहुत सारे बच्चों को लगता है ना बड़ी रटने वाली है, याद करने वाली है, तो sir is going to make sure कि आपको सब्जेक्ट की फील आ जाए और आपको बेटा मजा आ जाए, ठीक है। तो sir is going to take your inorganic chemistry. ओहो, और बॉटनी में <laughs>
<laughs> ये मैं ही हूं बेटा, <laughs> है ना। तो मैं ज्यादा नहीं बताऊंगा, थोड़ा सा बताऊंगा बेटा।
मैं बताती हूँ सर के बारे में।
<laughs>
मैंने सर के साथ में लास्ट ईयर लक्ष्य बैच भी पढ़ाया है, मैंने सर के साथ में यकीन वाला बैच भी पढ़ाया है, और सर ने यूट्यूब पे भी बहुत सारे बैचेस पढ़ाए हैं, सर ने ऐप पे भी बहुत सारे बैचेस पढ़ाए हैं। सर अपने बारे में बाद में तारीफ करेंगे, पहले मैं बता देती हूँ सर के बारे में। सर बहुत एनर्जेटिक टीचर है, बच्चे सर को बहुत प्यार करते हैं, और सर अपने लेक्चर्स लेने से पहले लेक्चर की भी बहुत बढ़िया तरीके से प्लानिंग करते हैं कि आपको हर लेक्चर में, आपको हर बैचेस के अंदर वही सेम लेक्चर में कुछ ना कुछ डिफरेंट कैसे हो, उसके लिए सर लेक्चर से पहले जबरदस्त प्लानिंग करते हैं ताकि आपको बेटा बेस्ट से बेस्ट कंटेंट मिल सके। तो आपको क्लास में आपको कभी ऐसा लगे कि प्लांट्स के बारे में पढ़ना है मैम बोरिंग तो नहीं लगेगा, तो बेटा सर की क्लास में आके आप देखोगे तो he is going to make the subject very very interesting for you. बाकी क्रेडेंशियल्स आप देख सकते हो, पर मुझे लगता है सर क्रेडेंशियल्स से
नहीं नहीं ma'am, thank you, thank you so much ma'am, है ना, आपने इतना इतना बोला, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और जैसे मैम ने बोला है, बिल्कुल मैम के जो शब्दों की जो मर्यादा है उसे बनाए रखेंगे। और ये जो मैम ने कहा ना कि एक लेक्चर लेने के लिए, ये बिल्कुल सत्य बात है, एक लेक्चर लेने के लिए मैं कम से कम दो या तीन घंटे पढ़ते हैं, ठीक है। आप सोचेंगे ये क्या पढ़ रहे हैं दो तीन घंटे, लेकिन एक लेक्चर के पीछे बेटा सभी टीचर्स की बहुत मेहनत होती है। तो मैं तो आपसे सिर्फ इतना ही कहूंगा, आप एक बार आइएगा, आपको लेक्चर में एकदम ईमानदारी मिलेगी, आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब मैं मैम को इंट्रोड्यूस कराऊंगा थोड़ा सा।
पहली बात तो मैम को इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। अभी तक pw में जो भी बैचेस चले आ रहे हैं, चाहे लास्ट ईयर के अर्जुना बैचेस हों या लक्ष्य बैचेस हों या इस साल के हों या लास्ट टू लास्ट के हों, मैडम ने सभी के सभी बैचेस पढ़ाए हैं। यकीन में मैडम ऑलरेडी मैडम पढ़ा रही है। पुरानी उम्मीद सीरीज आके देखोगे, इस साल की प्रचंड सीरीज आके देखोगे, मैम के बहुत तकड़ी फैन फॉलोइंग है। जो भी बच्चा ग्यारहवीं पास कर चुका है या बारहवीं के अंदर है या बारहवीं पास आउट खुद कर चुका है पिछले दो तीन साल में, सब लोग मैम से पढ़े हैं कहीं ना कहीं किसी ना किसी बैच में और अच्छे से मैम को जानते हैं। और काफी सारे स्टूडेंट तो डिफरेंट डिफरेंट मेडिकल कॉलेज में हैं और मैम का एक वो फेमस है सपोला, ठीक है, तो जो दो साल पहले पढ़े थे मैम से सपोले, वो छोटे छोटे थे, अब वो बड़े हो गए हैं, है ना, कई अजगर बनने की कोशिश करते हैं मैम। कई लोग ग्यारहवीं क्लास में सपोला से कन्वर्ट होने की कोशिश करते हैं बड़ा उसमें, तो उनका फन भी कूट दिया जाता है। बेटा मजाक में बोल रहा हूँ कि वो इसको अदरवाइज मत लीजिएगा बेटा, है ना, कहीं क्लिप बना के वायरल कर दी बेटा, नौकरी चली जाएगी।
बेटा देखो क्लास में आओ, मैं तो यही कहूंगी कि क्लास में आओ, सर ने बहुत बहुत एंटरटेनिंग बात कह दी है, बट सपोला आर्मी कहने के पीछे जब क्लास में बच्चे आते हैं पूछते मैम आपने सपोला क्यों रखा, क्योंकि अभी तुम क्लास में आओगे ऐसे जहरीले सवाल पूछते हो बेटा कि तुम्हारा वो जहर देख के <laughs> कभी मैंने वो
मैम एक बार ना मैं लास्ट ईयर के लक्ष्य में पढ़ा रहा था, तो मुझे सच में उस टाइम नहीं पता था, तो मैंने ये बोल दिया कि किसी ने स्पैमिंग की थी, कुछ नहीं कहता, मैंने कितना जहरीला आदमी है, कितना जहर है, तू तो अगर पेरेंट्स को भी काट लेगा ना तो मतलब कितना खतरनाक आदमी है, जहर निकलता है।
हाँ, हम्म। <laughs>
तो वहां सब लोग चैट में लग गए, सपोला सपोला आर्मी सपोला आर्मी सपोला आर्मी। तो मुझे मालूम चला ये मतलब मैम का कोड वर्ड मैंने यूज कर दिया है यहाँ पर। <laughs>
तो भाई आप लोग आइए, बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ाई करेंगे। और अभी आप बहुत छोटे-छोटे से हैं, लेकिन जब आप क्लास में आएंगे आप पढ़ाई करेंगे धीरे-धीरे करके बैच में बेटा आपको बहुत मजा आएगा। बस यही कहूंगी कि आप बैच में ज्वाइन करो, ठीक है, बैच में आओ, सीधे बैच के अंदर मिलते हैं। ये मैं हमेशा कहती हूँ क्रीडेंशियल्स डज नॉट मैटर। मुझे लगता है ठीक है, जानना जरूरी है आपके टीचर्स ने क्या किया है क्या नहीं किया है, बट मुझे लगता है कि टीचर ने क्या किया है उससे ज्यादा मैटर करता है कि टीचर्स आपको क्लास में क्या करवा रहे हैं और कैसे पढ़ा रहे हैं, ताकि बेटा आपको इतने काबिल बना सके कि आप अपने क्रीडेंशियल्स दिखाओ ना तो हम फख्र से कहें कि ये हमारा स्टूडेंट है, ठीक है। So this is what we are going to make sure. तो आपके टीचर्स की समाप्ति हो चुकी है, समाप्ति मैम के साथ में एक्सप्लोरिंग द बैचेस। आपको ऐप के अंदर बेसिकली ऐप आपको कैसे दिखने वाला है, जब आप ऐप खोलेंगे pw का ऐप, जो कि आई थिंक आप लोगों ने डाउनलोड कर लिया होगा, आप जाओगे बेटा ऐप के अंदर, ये जो सर्च बटन आपको दिख रहा है बेटा, आप किसी भी चीज को सर्च करना चाहो वैसे तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हो। जैसे यहाँ arjuna neet लिखा हुआ है, जिन बच्चों को लग रहा है हमें बैच कैसे बाई करना है, जिन्होंने अभी तक बाई नहीं किया है वो तो सबसे बड़े सपोले हैं, तो
एक लिख रहा है बॉटनी जूलॉजी क्या होता है, तुमसे ना हो पाएगा बेटा, रहने दो बेटा।
<laughs>
एक बायोलॉजी है, ये मजाक कर रहा हूँ, इसको ऐसे मत लीजिएगा। आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं बेटा, ठीक है। कभी ऐसे नहीं होगा कि आपने कोई सवाल पूछा और हम आपसे कहेंगे तुमसे नहीं हो पाएगा, नहीं, एक सार्केज्म था बेटा ये, ठीक है।
कहेंगे पर ऐसे मजाक में कहेंगे।
हाँ मजाक में कहेंगे बेटा, कभी ऐसे नेगेटिव वे में मत लेना, है ना।
हाँ। हाँ।
बायोलॉजी जो होता है बेटा वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है फिर ग्यारहवीं और बारहवीं के अंदर, है ना। जो प्लांट पौधों के बारे में जो बातें होती हैं वो आपका बॉटनी से रिलेटेड हो जाता है, और जो एनिमल वगैरह ह्यूमन फिजियोलॉजी इससे रिलेटेड होता है, ये वाला पोर्शन आपका जूलॉजी में चला जाता है। बाकी आप बैच में आएंगे तो बेटा आपको father of botany, father of zoology भी बताया जाएगा, बॉटनी जूलॉजी की डेफिनेशन भी दी जाएगी।
जो बच्चे पूछ रहे रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे, यस लाइव लेक्चर्स आपके हैं, बट हम तो कहते हैं कि आप लाइव लेक्चर्स ही अटेंड करो, बट अगर आप लाइव नहीं अटेंड कर पाते हो तो बेटा आपको लेक्चर्स लाइव जो हमने लिया है वो रिकॉर्डेड फॉर्म में भी अवेलेबल होते हैं, आप वो भी देख सकते हो, अपनी अकॉर्डिंग स्पीड में देख सकते हो, आपकी मर्जी के अकॉर्डिंग देख सकते हो, ठीक है। आप सर्च करोगे Arjuna neet batch, आपको बेटा Arjuna neet 2025 दिख रहा है, 4800 इसकी प्राइस दिख रही है। आप बैच,
मंथ, मंथली फीस पूछ रहा है
ये मंथली नहीं है बेटा,
एक, ईयरली है, एक, एक ही बार में लेंगे।
ईयरली फीस है ये आपकी। हाँ ईयरली फीस है बेटा ये आपकी। आप इसको क्लिक करेंगे, देखिए आप बाई नाउ पे जाइए, बाई नाउ पे जाएंगे, बाई हो जाएगा बेटा आपका बैच। आपके पास दो ऑप्शन है, Arjuna neet और अर्जुना इन्फिनिटी। जो मैंने आपको बताया अर्जुना इन्फिनिटी में वो जो एक दो फीचर्स आपको एडिशनल मिल रहे हैं, आपको जो बाई करना है, जो परचेज करना है आप करोगे। जैसा कि हमने कहा 4800 आपकी बेटा साल की फीस है, मंथली फीस नहीं है। एक्सेस जब तक आपका neet exam नहीं हो जाता तब तक आपको बैच का एक्सेस रहेगा। आपने बाई कर लिया, अंदर जाओगे बेटा, all classes subject wise class schedule notice will be provided in the classroom section. आपको ऐसा डैशबोर्ड दिखेगा जब आप Arjuna neet 2025 बैच के अंदर जाएंगे, ठीक है ना। इसको ध्यान से देखिए, डिस्क्रिप्शन है, ऑल क्लासेस है, ऑल क्लासेस में आपको दिख रही है ये सारी क्लासेस, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गई, जूलॉजी हो गई, बॉटनी हो गई। ऑल क्लासेस पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको ऐसा डैशबोर्ड दिखेगा। आप चाहते हो कि मैम खजाना कैसा दिखता है, ये बेसिकली बेटा आपको दिखाया हुआ है कि आपके कंटेंट सारे आपको लेक्चर्स के अंदर, लेक्चर्स वाला जो डैशबोर्ड, डैशबोर्ड के अंदर लेक्चर वाला जो आपको दिख रहा है उसके अंदर आपको बेटा लेक्चर्स मिलेंगे। आप खजाना देखिए, यहाँ पे खजाना पे क्लिक किया हुआ है तो आपको खजाना सारा आपको दिख रहा है। आगे आप बेटा टेस्ट पे क्लिक करोगे तो आपको सारे टेस्ट की डिटेल्स मिल जाएगी। बेसिकली आपको क्लिक करते हुए आगे बढ़ते हुए जाना है। आगे आप क्लिक करोगे अनाउंसमेंट्स पे तो अनाउंसमेंट्स पे आप चले जाओगे। अनाउंसमेंट्स बहुत जरूरी है बेटा, अनाउंसमेंट जरूरी इसीलिए क्योंकि बाय चांस अगर आपकी कोई भी क्लास बाय चांस किसी भी वजह से अगर रीशेड्यूल हो जाती है या आपको टीचर्स कोई क्वेश्चन प्रैक्टिस शीट दे रहे हैं, एडिशनल कोई भी चीज प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वो अनाउंसमेंट सेक्शन में जाके आपको बेटा वो बैच रिलेटेड अनाउंसमेंट आपको मिल जाएगा, जो आपके लिए जरूरी है जानना।
बिल्कुल मैम,
आगे आप क्लिक करोगे बेटा कम्युनिटी पे तो आपको कम्युनिटी सेक्शन खुल जाएगा। आ, जो सर बच्चे आई थिंक देख लेना चाहिए बच्चों को।
डेमो वीडियोस, हाँ
सारे टीचर्स के आपको बेटा डेमो लेक्चर्स अवेलेबल मिलेंगे इस पर्टिकुलर डेमो वीडियोस वाले सेक्शन में। डेमो का मतलब है आपको अगर देखना है पहले से कि सर कैसा पढ़ाते हैं, हालांकि आप यूट्यूब पे भी देख सकते हो, बट आपको ऐप के अंदर मिल जाएगा सारे आपके टीचर्स, मोहित सर के डेमो वीडियो, सुधांशु सर के हो गए, आयुष सर के हो गए, रुपेश सर के हो गए, आपको डेमो वीडियो सारे टीचर्स के अवेलेबल मिलेंगे। ठीक है, ये वही डेमो लेक्चर्स है ना sir.
वही, हाँ हाँ वही वही
Doubt engine will be there for solving the students queries and doubts. बेटा आप हर एक स्लाइड पर जाके पर्टिकुलर स्लाइड पर क्लिक करके डाउट्स पूछ सकते हो। और जैसे कि ये स्लाइड्स बेटा दिखाया हुआ है, आपको दिखाया हुआ है इस टैब में, डाउट इंजन है आपके पास। Select a slide to ask doubt, आपने स्लाइड पे क्लिक किया, आपने डाउट पूछा। और जैसे कि हमने आपसे कहा बेटा कि आपके हमारे टीम के बहुत ही अच्छे सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स हैं जो आपके डाउट्स केटर कर रहे होंगे और इमीडिएटली आपको बहुत जल्दी विद इन नो टाइम आपको डाउट्स के आपके आंसर भी मिल जाएंगे। और साथ के साथ हम भी बेटा आपके कुछ कुछ डाउट्स केटर कर रहे होंगे बैच में। ठीक है जी। पोलिंग फीचर्स, इसमें सर बच्चे मुझे तो बहुत परेशान करते हैं, पोल कराओ पोल कराओ पोल कराओ।
मैं भी किसको कम यूज करता हूँ।
मैं भी कम ही यूज करती हूँ, फिजिक्स केमिस्ट्री वाले टीचर्स बहुत पोल फीचर को यूज करते हैं।
हाँ एक्चुअली बेटा बायोलॉजी थोड़ा सा हम इसलिए यूज कम करते हैं क्योंकि इसमें जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो minimum I think thirty second होता है, है ना।
थर्टी सेकेंड्स होता है।
बायोलॉजी के काफी सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो डायरेक्ट होते हैं, है ना, कि सेल वॉज डिस्कवर्ड बाय, तो इसमें आंसर बच्चा एक सेकंड में दो सेकंड में लैंग्वेज पढ़ते दे देगा कि भैया रॉबर्ट हुक ने डिस्कवर्ड किया था, ठीक है, रॉबर्ट हुक साहब ने डिस्कवर्ड किया था।
बिल्कुल। हम्म
तो इसके लिए फिर अगर हम तीस सेकंड लगाएंगे तो कहीं ना कहीं हमें लगता है कि थोड़ा सा बच्चे का टाइम चला जाएगा इसके अंदर, है ना, थोड़ा सा, इसलिए हम इसको थोड़ा कम यूज करते हैं, लेकिन हम यूज करते हैं इसको, है ना।
करते हैं।
फीचर ये बहुत अच्छा है, ठीक है। इससे हमें ये भी पता चलता है कि कितने सारे स्टूडेंट्स हैं, कितने स्टूडेंट्स का ये आंसर सही हुआ, कितने परसेंट स्टूडेंट्स हमारी बात को समझ पा रहे हैं, और स्टूडेंट को भी पता चलता है कि वो जो कंपीट कर रहे हैं ऑल इंडिया लेवल पर कि उनके कितने परसेंट उनके बच्चों का वो अ, सही हुआ है। तो इसे
और एक और एक बहुत बढ़िया चीज होती है इसमें लीडर बोर्ड आता है। जैसे जैसे हम भी बेटा पीवाईक्यूज में तो मैं ये कराती हूँ पोल वाला यूजुअली क्लास में, ठीक है सब लोग करेंगे, आप क्लास में आएंगे देखना, मैं आपको बता रही हूँ पोल में ना, जैसे सर ने बताया एक तो हमें पता चल जाएगा कितने परसेंट प्रतिशत भारतीयों ने ये सही आंसर दिया है।
हम्म।
फिर बेटा आता है लीडर बोर्ड, लीडर बोर्ड में पता चलता है अरे इस बच्चे ने तीस सेकंड में आंसर दे दिया, इस बच्चे ने तीस सेकंड नहीं एक सेकंड में आंसर दे दिया है, इसने डेढ़ सेकंड में आंसर दिया है, मतलब किसने फास्टेस्ट आंसर दिया है ना वो भी आएगा। फिर आप लोग कहते हैं ना मैम हमारा नाम लो, तो उसमें हम आपका नाम लेंगे कि बेटा देखो ये लीडर बोर्ड वाले बच्चे हैं, इन्होंने फास्टेस्ट आंसर दिया है, आप भी अपना नाम स्क्रीन पे देख सकते हो। ठीक है, तो that is also very good, आप उससे भी मोटिवेशन मिलती है।
This is I think study material sir, modules हैं।
हम्म
मॉड्यूल्स आपको परचेज करनी है तो बेटा आप, अ, 2332 इसका प्राइस है। बट मैं अगेन कहूंगी बेटा आपको अगर लगता है कि ज़रूरत है तो आप लीजिए, सिर्फ बेटा अपनी वो बोर्ड पे धूल चढ़ाने के लिए मत लीजिएगा कि टेबल पे रख दी और मैम छू भी नहीं रहे हैं इसको, तो वैसा मत करना।
हम्म
अगर आपको लगता है आपको प्रैक्टिस करना है तो आप मॉड्यूल्स ले सकते हैं बेटा, अ, अलग से। Watch and suggest us about the lectures, this very important.
Hmm
Suggestions, feedback बहुत ज्यादा जरूरी है। फीडबैक इसीलिए जरूरी है बेटा सो that, uh, smooth तरीके से एक प्रोसेस चले। जैसे आपको बेटा आपने बढ़िया पढ़ाई की, आपके पेरेंट्स ने अगर आपको अप्रिशिएट कर दिया, आपके टीचर्स ने आपको अप्रिशिएट कर दिया, तो आपको बड़ा अच्छा लगता है कि मैंने कुछ अच्छा किया और, uh, मुझे मम्मी पापा ने, पेरेंट्स ने अप्रिशिएट किया। या आपने कभी कोई गलती की या कुछ कमी रह गई तो आपको कमी बता दी कि बेटा ऐसे करना चाहिए था तो बेटर हो जाता। तो दिस इज फॉर दैट। आपके सजेशंस, आपका फीडबैक मोस्ट वेलकम है बेटा। उससे हमारा पूरा ये जो बैच है बहुत स्मूथली रन करता है, हमें भी बहुत मोटिवेशन मिलती है। सो यू कैन बेटा give us the ratings after every lectures. आपके पास ऑप्शन है, आप रेटिंग दे सकते हैं और आप लिख सकते हैं बेटा, उसमें ऑप्शंस आते हैं आपको क्या सबसे अच्छा लगा लेक्चर के बारे में, वो चीज भी आप मेंशन कर सकते हैं।
हम्म।
बाय
और ये बिल्कुल बेटा फेयर रहता है एकदम।
हाँ
आप टीचर्स को कोई भी रेटिंग देंगे, कुछ भी देंगे, आपकी ये सारी चीजें कॉन्फिडेंशियल होती है, ठीक। आप, आप कुछ भी मतलब कोई भी रेटिंग दे सकते हैं, आप कोई भी कमेंट, कोई भी सजेशन दे सकते हैं। There is always scope of improvement, है ना। Only fools know all the answer. तो हम हमेशा कोई भी सजेशन जो होता है उसको पॉजिटिवली एक्सेप्ट करते हैं और चीज एक्सेप्ट करते हैं और चीजों को और बेटर बनाने की कोशिश करते हैं।
बिल्कुल, बट इन केस बेटा, uh, there is some, uh, problem, uh, watching the lecture, तो इन दैट केस अगर कोई भी आपको दुख दर्द समस्या आती है टेक्निकल, हाँ <laughs>
पीड़ा, दर्द, कोई भी दुख, कोई भी दर्द, कोई भी पीड़ा, खट्टापन, कुछ भी, है ना। ये एक्चुअली योगेश सर के वर्ड्स हैं, मैं यूज कर रहा हूं। तो आप, हाँ,
तो उस, उस सिचुएशन में आप बेटा आप बता सकते हैं इशू के बारे में कि वीडियो प्ले नहीं हो रही थी मैम, ऑडियो प्रॉब्लम आ रही थी मैम, है ना, बफरिंग हो रही थी मैम, तो ये इशू भी बेटा आप रिपोर्ट कर सकते हैं। टेक्निकल, ऐप रिलेटेड इश्यूज में आपको अगर रिपोर्ट करना है तो आपको ये जो बेटा टैब दिख रहा है, ये, अ, डैशबोर्ड दिख रहा है, उस डैशबोर्ड में आपके पास बेटा एक ऑप्शन रहता है सपोर्ट का। आप सपोर्ट वाले बटन पे जाके बेटा क्लिक कर सकते हैं and you can, uh, basically let the team know कि एग्जैक्टली आपको किस, uh, चीज से रिलेटेड प्रॉब्लम आई और आपका प्रॉब्लम बेटा केटर किया जाएगा। और if you face any problem related to anything then P, uh, feel free to contact us on PW app. Again बेटा आप कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको कोई भी, uh, प्रॉब्लम फेस हो रही है। एंड, uh, जैसे कि मैंने कहा कि बेटा, uh, जल्द से जल्द आपके उस समस्या का समाधान किया जाएगा। आप कनेक्ट कर सकते हैं ना सर ये pw, um, से Facebook, Instagram, YouTube and Telegram, right.
हम्म, तो मैम इनको एक काम करना है, आपको इस वीडियो पे नीचे कमेंट करके बताना है सिर्फ कुछ वर्ड्स में कि आप इस दो साल की जर्नी के लिए तैयार हो या नहीं हो।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है, आपको बिल्कुल एक पॉजिटिव कमेंट करना है कि हाँ सर हम तैयार हैं, ठीक है, और हम बहुत अच्छे से पढ़ाई करने वाले हैं, मेहनत करेंगे और अपने टीचर्स की पूरी की पूरी बात मानेंगे। ठीक है, तो हम यही कहेंगे कि आपके सिलेक्शन के लिए पूरी की पूरी जान लगा देंगे, पूरा का पूरा pw आपके साथ खड़ा हुआ है, pw का हर एक सदस्य आपके साथ खड़ा हुआ है और आपके सिलेक्शन के लिए ईंट से ईंट बजा देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। और जैसे कि सर ने बोला वो कमेंट जरूर आप बेटा मेंशन करना। आ, और जब आपका सिलेक्शन हो जाए फिर आप बेटा इसी इसी बैच में आके यूट्यूब के वीडियो पे आके देखना कि आपने ये चीज़ लिखी थी। मैं ये बैच में भी बोलती हूँ, इनफैक्ट आपको जो चीज़ चाहिए आप उस चीज़ को बेटा डेली जब सुबह उठते हो ना कि मेरे को ये अपनी लाइफ में अचीव करना है, आप उस चीज़ को लिखो और देखना वो बहुत अच्छी एनर्जी क्रिएट होती है और आप उस चीज़ के पीछे बेटा ज़बरदस्त मेहनत करते हो। पर आ, क्लास में मैं ये बात बताती हूँ और मैं ये अपने जीवन में भी फॉलो करती हूँ कि it's just one exam that you are giving बेटा। ये पहला हो सकता है बड़ा एग्जाम आप अपने जीवन में दे रहे हो। इस सिर्फ इस इस छोटे सोच के साथ सिर्फ मत आओ कि सिर्फ ठीक है मैं एक एग्जाम क्लियर करने के लिए बस पढ़ रहा हूँ, नहीं, सिर्फ सिर्फ इतनी सोच के साथ मत आओ। आप इस पॉजिटिविटी के साथ में आओ कि हम बहुत कुछ सीखेंगे। और सर ने एक बात कही ना, छोटी छोटी की हुई चीजें ना बेटा इमीडिएटली आपको रिजल्ट नहीं दिखता है, लेकिन आपको आपने जो जीवन में छोटी छोटी चीजें की है ना, मेहनत किया है, वो आपको एक ना बहुत बड़ा रिजल्ट देती है। तो सिर्फ ये सोच के मत आना कि यार मेरे को सिर्फ ना डॉक्टरी पढ़ाई करनी है बस उसी के लिए मैं आ रहा हूँ, नहीं, आप बहुत कुछ सीखने के लिए आ रहे हो। और जितनी भी चीजें आप सीखोगे वो आपको सिलेक्शन तक तो पहुंचाएंगी, पर आपको बहुत सारी बेटा आपके लाइफ में, जीवन में, आगे की जर्नी में भी हेल्प करेंगी। ठीक है, तो इस सोच के साथ आप आइए। बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। और अब हम सर सीधे मिलेंगे बच्चों से बैच के अंदर। ठीक है जी,
ठीक है बच्चों, तो all the best, thank you.
all the best, thank you, see you all in the batch, bye bye, thank.